इस वीडियो में मैं तीन टॉपिक पे बात करने वाला हूँ सबसे पहले कारपलक सहायक उसके बाद बिहार उर्मिला के बारे में फिर इस्टनोग्राफर एक्जाम के बारे में जो की बिल्ट रॉन की थू होगा तो सबसे पहले मैं आपको बता दो कि BPSM के तहट करपलक सहायक के लिए एक लेटिस्ट नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है साथ में UIS यानि के उर्मिला इंटरनेशनल सर्विस प्रवाइडर लिम्टेट के तरफ से भी एक लेटिस्ट जारी किया जा रहा है और बिहार इस टोनोग्राफर के एक लिए एक लेटिस्ट नूज है वो मैं आप लोगों के साथ सेयर करूंगा आप वीडियो के अंतर तक बने रहीएगा तो सबसे पहले मैं करपलक सहायक के लेटर के बारे में बताना चाहूंगा वो बिहार प्रसासनी स्ट्रामिसन सोसाइटी समान प्रसासन वीभाग और आप सेवा में देख पारे हैं प्रबंदर निसे दक बिल्ट्राउन बिहार पटना भी से आप देख बारहे हैं कि बिहार प्रुशासंɿंगामिसन सोसाइटि अंतरगल कारपलक्स सहायक के जिलास्तरीय पैञिλ से अन्न कारियालों में निजित कारपलक्स सहायकों के नियोजन मुक्त किये जाने की सितीच में उनके पुनर नियोजन की दिशा में कारवाही बेल्टरॉन की दोरा किये जाने के संबंद में यानि कि हम आपको बताते हैं कि जिनको नियोजन मुक्त कर दिया गया था जो अपने कारे की अवधी समाप्त कर चुके थे यानि कि एक साल का जो उनका पैनल का निर्माड किया गया था वो कारिकर चुके थे तो उनका पुनर न्योजन किया जाएगा यानि कि फिर से उनको न्योजित किया जाएगा और ऐसे कारपलक्स है कंडिडेट का न्योजन अब बेल्टरोन करेगा बेल्टरोन अब उनकी दच्चता परिच्छा देगा जैसे कि 31 तारीक को पिछली इस्कु नियोजित कारपलक साहेकों का नियोजन मुक्त किये जाने की स्थित में उनके पुनर नियोजन की दिशाकारवाही के करम में इन कारपलक साहेकों का दच्टा परिच्छा आयोजित किया जाएगा तथा सफल अभ्यार्थियों को वेल्टरॉन के पैनल में सामिल किया जाएगा और इस करम में इन अभ्यारतियों को सेचल की योकता में छूट भी दी जाएगी क्योंकि ये पहले से कारिय कर चुके हैं डाटा एंटी आपेटर के पद पर अतानरोध है कि नियोजन मुक्तियानी की अनुसासनी कारणों से नियोजन मुक्त कर्मियों को छोड़ कर यानि कि जिन्होंने क्या है कि कारपलक सहाइक के नियम का पालन ना करते हुए जो कारे छोड़ दिये थे बीच में ही कारपलक सहाइक का उनको छोड़ कर पाकि सभी कारपलक सहाइक कंडिडेट को यहाँ परतष्टा परिच्छा युजित करने तथा उन्हें क्रम में अग्रेतर कारवाही करने की क्रिपया की जाए जी हाँ फ्रेंड्स तो कारपलक सहाए के सभी कंडिडेट अब भविस्ट में एक्जाम देने के लिए बेल्टराउन के थुरू तयार हो जाएं और सीवीटी की अच्छी खासी तयारी कर लें ठीके मॉक्टेश लिंक भी अविलेबल कराएगी है मैंने पिछला वीडियो अप्लोड किया था और डिस्केप्शन में आपको बेल्टराउन डाटा इंटी आपरेटर के पीवेस एर के स्थापना है तो 32 डाटा इंटी आपरेटरों की न्यूक्ति के संबंद में जिहां प्रेंट्स DMUS के स्थापना में 32 डाटा इंटी आपरेटर की न्यूक्ति के संबंद में लेटर जारी किया जा रहा है तो 32 नए डाटा इंटी आपरेटर को चैनित कर न्यूक्ति है तो सू अब उनको दी जाएगी तो आप देख पा रहे हैं सारी चीजें यहां पर बताई यह है और यहां पर भी से उन राज कि ऑफिस में कॉल करके पता करने पर फिर और वहा पर जो लोग जाके इंफार्मेशन निकारें जमक्रेशन कि अबहरेता में इस पूर चाए मंत के बाते वह लख से इसमhत में होगा लूह लेकिन अभी जो नियूजय निकलके ह। वो बताया जारा है सितंबर लाच तक नोटिफिकेशन इस्टोनोग्राफर का जारी कर दिया जाएगा और आप लोगों का एक्जाम लिया जा सकता है तो इतना आप जान लीजिए कि इस बार आपका एक्जाम इस्टोनोग्राफर का लिया जाएगा और आप अच्छी खासी तैयारी करें एक्जाम आपका कभी भी लिया जा सकता है कभी भी नोटिस पब्लिस की जा सकती है ठीक है और आप स्टोनोग्राफर की तैयारी के लिए डिस्केप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा आप प्रिवेस एर कुश्चन पेपर डाटा इंटी आपिटर का डाउनलोड कर लें अच्छे से तैयारी कर लें www.akonlinepoint.com पर आप विजिट करके वहाँ पर आपका एक्जाम कैसे लिया जाएगा एक्जाम का क्या प्रोसेस होगा आप जाके वहाँ पर अच्छे से रिट कर सकते हैं वहाँ पर मैंने सारी चीजें किलियर कर दी है पोस्ट भी लिख दी है कैसे क्या आपको करना होगा इसका क्या प्रोसेस है जॉइनिंग का क्या प्रोसेस है सारा डीटियल आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो फिर्म लिंगे नए इस वीडियो में इदर तक के लिए बाइट टेक्ट